नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे योट्यूब चैनल हिंदी ट्रिक्सेंड मस्ति पर आज हम आपको बताएंगे कैसे आप अपने SBI इंटरनेट बेंकिंग के पासवर्ड को अपने मोबाइल से ही आसानी से बदल सकते हैं अगर आपके SBI इंटरनेट बेंकिंग के पासवर्ड एक्सपायर हो चुका है या फिर आप अपने SBI इंटरनेट बेंकिंग के पासवर्ड को भूल चुके हैं तो इस वीडियो में आपको इसकी step by step परकिरिया दिखाएंगे जिसे देखने के बाद आप अपना SBI इंटरनेट बेंकिंग के पासवर्ड को बिना किसी परियसानी के मॉबाइल से ही बदल सकेंगे तो आएए चलते हैं अपने मॉबाइल स्क्रिन पर और जानते हैं इसकी लाइब प्रोसेस दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मॉबाइल के ब्रावजर को आपन करना है और वहाँ पर online sbi.sbi की website पर जाना है लिंक आपको वीडियो के निचे description box में भी मिल जाएगा वहाँ पर आपको कुछ इस तरह का page दिखाई देगा इसमें आपको professional banking के login वाले option पर click करना है और फिर continue to login वाले option पर click करना है और थोड़ा scroll down करके यहाँ पर आपको login password का option मिलेगा इसमें click करना है जिसके बाद forget my login password का option आएगा इससे रहने दे और nest पर click करें जिसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह की page खुलेगी इसमें आपको username वाले option में अपने internet banking का जो username है उसे डालना है अधी आप भूल चुके हैं तो उसे कैसे पता करें इसके वीडियो का link जल्द ही आई बटन तथा description box में मिल जाएगा उसे देख करके आप अपना username को जान स देखते हैं तो यहाँ पर अपना user नाम डाले और उसके बाद account number को डाले आपके जो अभी bank की account number है उसे आप यहाँ पर डाले और फिर अपने country को select करें और यहाँ पर अपना mobile number डाले और फिर अपना date of birth डाले फिर यहाँ पर जो capture आ रहा है उसे आपको यहाँ पर डालना है और submit button पर click करें इसके बाद आपके register mobile number में एक one time password आएगा उसे आपको यहाँ पर डालना है और confirm वाले option पर click करना है इसके बाद आपको यहाँ पर तीन option मिलेगा using ATM card detail, using profile password और reset your login password with branch activation मतलब इन तीनों option में आप जिस भी माध्यम से अपना password को बदलना चाहते हैं बदल सकते हैं तो मैं फिलाल यहाँ पर आपको ATM के माध्यम से password को change करके दिखाने वाला हूँ तो सबसे first वाले option को select करें और submit पर click करें इसके बाद आपकी ATM card की detail यहाँ पर आ जाएगा आपका जो भी ATM card active है वह आपका active card वाला option में आ जाएगा तथा अधि कोई ATM card expire हो गया है तो उसका detail आपको नीचे other card वाले option में दिख जाएगी तो आपको active card वाले option पर click करना है जिसके बाद debit card validation की page खुलेगी इसमें आपको card holder के name वाले option में card holder के नाम को डालना है और फिर valid to expiry date में अपने ATM card की expiry date यहाँ डालें और फिर pin वाले option में आपके ATM card का जो pin है उसे यहाँ डालें तथा यहाँ पे जो capture आ रहा है उसे आप यहाँ पे डालें और अंत में proceed बटन पर click करें जिसके बाद अगर आपने सब कुछ सही डाले होंगे तो यहाँ पे आपका success का status आ जाएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं your debit card validation is success आ गया है इसके बाद इसमें आपको कुछ नहीं करना है थोड़ा सा वेट करना है जिसके बाद कुछ ही देर में automatic इस तरह का एक page open होगा इसमें आपको enter new login password तथा confirm login password का option आएगा इसमें आप अपना जो भी password रखना चाहते हैं उसे आपको enter new login password में डालना है और उसी password को आप confirm new login password में भी डालें आपको अपना password कैसे रखना है उसका detail आप यहाँ से पढ़ सकते हैं कि आपका password कितने लेटर का होना चाहिए और उसमें क्या क्या होना चाहिए इन दोनों जगह पे password डालने के बाद submit बटन पर click करें जिसके बाद अगर आपने सही format में password डाले होंगे तो इस type का एक smiley icon और उसके नीचे your login password has been received successfully लिखा हुआ दिखाई देगा तो समझ जाईए आपका password सफलता पुरवक change हो चुका है अब आप अपने new password के साथ SBI internet banking में असानी से login करके इनकी सभी सेवाओं का लाब उठा सकते हैं तो यह थी पूरी परकिरिये SBI internet banking के password को mobile से बदलने की अगर आपको यह वीडियो पसंद आया और ओप्योगी लगा तो वीडियो को like करके channel को subscribe जरूर कर लें ताकि हमारी और भी वीडियो को आप असानी से देख पाएंगे अधि आपके पास कोई सवाल है या इस संबंद में और अधिक जनकारी चाहिए तो किरपिया comment box में अपना सवाल पूछे हम आपकी मदद करने के लिए यहा है धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में सुरक्षित रहें और खुद का ध्यान रखे